मार्केट में आज के डेट में इतने सारे फाइनेंशियल कंपनी आ चुका है जहां पे आप आपके पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो, यानी उस कंपनी के थ्रू में आप इन्वेस्ट कर सकते हो एंड वहां से आप थर्टीन परसेंट तक रिटर्न कमा सकते हो। अब आप कहोगे हमने सुना है बैंकों में तो फाइव टू सिक्स परसेंट तक मिलता है, मैक्सिमम सेवन पॉइंट फाइव तक मिल रहा है फिक्स डिपॉजिट में, तो ये तेरह परसेंट रिटर्न आपको कहां से मिलेगा? तो मैं बात करने जा रहा हूं पी टू पी बिजनेस के ऊपर। अब पी टू पी लेंडिंग होता क्या है ये पहले हम समझते हैं कि यहाँ से कैसे हम पैसे इनकम कर सकते हैं, यहाँ पे रिटर्न कैसे कमाते हैं। तो चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। सो चलिए अब जानते हैं कि P to P lending platform काम कैसे करता है। तो चलिए फॉर एन एग्जाम्पल आप ये पर्सन हो जहां पे आप, मैं लिख देता हूँ वाई, तो आप यहाँ पे दस हजार रुपये आप सोच रहे हो कि इन्वेस्ट करोगे, तो आपने क्या किया, ये पैसे एक कंपनी को दिया। अब ये कंपनी कौन है, कोई भी हो सकता है, जो मैं आपको इस वीडियो का एंड में बताऊंगा। तो मान लीजिए आप ये वाली जो पी टू पी कंपनी है, ये आपका मैं लिख देता हूँ पी टू पी कंपनी। अब होता क्या है, आपका ये टेन थाउजेंड रुपीज यहाँ पे जाता है, फिर ये कंपनी क्या करता है, मल्टीपल्स लेंडर को पैसा लोन में देता है। अब कितने लेंडर हो गए ये कुछ डिफाइंस नहीं है, हो सकता है आपका दस हजार रुपये दस आदमी को जा सकता है, हो सकता है सौ आदमी को भी जा सकता है, तो किसी एक को दिया नहीं जाता। ये मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, क्योंकि लास्ट एक दो साल से मैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर काम कर रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो मुझे पता है। एंड आपको भी मैं लास्ट में दिखाऊंगा कि ये प्रिंसिपल कैसे काम करता है। एनीवे आप यहाँ पे देख सकते हो आपका दस हजार रुपये हो सकता है किसी को फाइव हंड्रेड जाएगा, किसी को वन थाउजेंड जाएगा, किसी को सौ रुपये भी जा सकता है, किसी को पांच सौ रुपये भी जा सकता है, दो सौ रुपये भी जा सकता है। अब क्या होता है, ये जो लेंडिंग प्लेटफॉर्म होनी कंपनीज है जो यहाँ पे आप पैसा दिए हो और ये कंपनी लोन में देता है, ये जो लेंडर्स है यानी जो बोरो करता है पैसा, ये आप भी हो सकता है, मैं भी हो सकता हूँ, कोई भी हो सकता है। तो इस पैसे से वो इंटरेस्ट लेता है। लेट से आपको यहाँ पे देता है थर्टीन परसेंट, तो हो सकता है इससे फिफ्टीन परसेंट, किसी से ट्वेंटी परसेंट, ऐसे कुछ रूल्स नहीं है। ये डिपेंड करता है कौन कहाँ से लोन लेता है, कितना पैसा लोन लेता है। अब ये सब जो लोन देता है इससे ये इंटरेस्ट कमाता है, फिर वो पैसा को वो अपने पास रखते हैं या फिर क्या करते हैं, उस पैसे के हिसाब से आपको जो थर्टीन परसेंट देने वाला है वो आपको दे देते हैं। तो अब चलिए समझते हैं कि इसमें रिस्क क्या है। देखिए रिस्क ये हो सकता है, आप लेट से मैं एक इरेजर लेता हूं, लेट से चलिए मान लीजिए आप ये लेंडर पैसा लिया है, ये लेंडर पैसा लिया है और ये लेंडर पैसा लिया है, और यहाँ पे मान सक-, म, ये समझ सकते हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड करके ईच पर्सन पैसा लिया है। अब हो सकता है किसी एक पर्सन पैसा दे नहीं पाया, यानी जैसे आपने सुना होगा क्रेडिट कार्ड में अगर आप कुछ पे करते हो, क्रेडिट कार्ड से पैसे उठाते हो, तो अगर आप दे नहीं पाते हो तो आपके ऊपर फाइन लगता है। अगर आप नहीं दे पाते हो तो आपके पास लोग पहुंच जाते हैं अदाय करने के लिए। तो ऐसा यहाँ पे भी होता है, बट यहाँ पे सॉफ्ट रिकवरी होता है, हार्ड रिकवरी नहीं होता है। कोई एजेंट उनके घर में नहीं जाएगा पैसा रिकवर करने के लिए, कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है। तो यहाँ पे हो सकता है कोई लेंडर, एक दो लेंडर पैसा दे नहीं सकता या फिर लेट हो जाएगा, तो आपका जो दस हजार रुपए का ये जो 2500, यहाँ पे 2500 ये ब्लॉक हो जाएगा। ब्लॉक मतलब ये लोग तो पैसा दिए ही नहीं ना इस कंपनी को, तो आपको ये पैसा नहीं मिलेगा। हाँ, ये कंपनी जरूर ट्राई करेगा कि कैसे भी करके ये लेंडर से पैसा अदा किया जाए, और वंस पैसा रिकवर हो जाएगा तो फिर आपको ये पैसा दे दिया जाएगा। इसका कुछ सही टाइम फ्रेम नहीं है। अब चलिए समझते हैं दूसरा क्या रिस्क है। अब चलिए, ये तो हो गया p2p lending ऐसे बिजनेस मॉडल में काम करता है। अब इसे ना, ये जो कंपनी है इसे रेगुलेट कौन करता है, क्योंकि ये कोई भी चिट फंड कंपनी हो सकता है, तो ऐसे एग्जैक्टली नहीं होता है। तो ये जो p2p lending platform के जो कंपनी होते हैं ये आरबीआई रेगुलेटेड होता है, यानी रिजर्व बैंक India जो होता है वो रिजर्व बैंक India ऑडिट करता है। उनके थ्रू जो एनबीएफसी, रजिस्टर्ड एनबीएफसी होते हैं वो एनबीएफसी इसके थ्रू काम करते हैं। तो यहाँ पे आरबीआई ऑडिट करता है, आपका एनबीएफसी रूल्स रेगुलेशन में चलता है। तो यहाँ पे मैं ये कह सकता हूँ कि आपके पैसे कंपनी लेके भाग नहीं जाएगा, बट ये जो प्रिंसिपल में काम करता है ये प्रिंसिपल को आपको समझना पड़ेगा। यानी ऐसा भी नहीं कि आप लोभ में आके सब पैसा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब फ्रेंड्स चलते देखते हैं कि यहाँ पे आपका पैसा कितना आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो आज के डेट में जितने सारे कंपनियां p2p lending के प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करता है, जो मार्केट में जाना जाता है, जैसे भारत पे का नाम आपने सुना होगा, ऐसे एग्जैक्टली और एक कंपनी है जो mobikwik, इसके बारे में मैं डिटेल्स में बताऊंगा। तो ये जो दो कंपनियां हैं, तो नॉर्मली ये दो कंपनियां p2p lending के प्लेटफॉर्म के ऊपर मैक्सिमम काम करते हैं एंड आप यहाँ पे भरोसा कर सकते हो। देखिए, जो मैं आपको बता रहा हूँ ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, जो भी मैं यूज करता हूँ और मैं कुछ फायदा, मुझे कुछ मिलता है, देन मैं सोचता हूँ कि मेरे व्यूअर्स को भी ये फायदा मिले। चलिए देखते हैं कि ये कंपनियां काम कैसे करता है, इनका डिटेल्स हम थोड़ा देखते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आज बात करने जा रहा हूं mobikwik के बारे में। अब mobikwik को तो आपने सुना होगा, बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप रिचार्ज कर सकते हो, इंश्योरेंस ले सकते हो एंड यूपीआई पेमेंट भी इसके थ्रू आप कर सकते हो। चलिए जानते हैं कि mobikwik में इन्वेस्ट कैसे करते हैं। चलिए मैं अपना मोबाइल फोन लेता हूं एंड यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन कर देता हूं, फिर देखते हैं कि ये mobikwik काम कैसे करता है, तो आपको मैं दिखा पाऊंगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे mobikwik ओपन कर देता हूं। अब देखिए मैंने mobikwik सॉफ्टवेयर यहाँ पे ओपन किया है। जैसे यहाँ पे ओपन किया, आप देख सकते हो ऊपर ये जो कार्ड है, जैसे यहाँ पे लिखा है आपका गेट वन परसेंट कैशबैक, ऐसे यहाँ पे लिखी, देखा, लिखा गया है कि एक्स्ट्रा, इसमें मैं क्लिक करता हूँ। अब जैसे यहाँ पे क्लिक किया, आप देख सकते हो मेरा यहाँ पे दिखा रहा है पोर्टफोलियो वैल्यू दो हजार दो रुपये नाइन्टी सेवन पैसा, यानी टू थाउजेंड 2.97 पैसा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि invest up to 9.98 lakh and more, यानी 10 लाख तक मैक्सिमम आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब चलिए समझते हैं, यहाँ पे लिखा है फ्लेक्सी। अब ये जो फ्लेक्सी लिखा है ना, यहाँ पे देखो एक हजार यानी one thousand two rupee ninety seven पैसा अभी तक मेरा इन्वेस्टमेंट वैल्यू है, यानी नीचे लिखा गया है your investment value one thousand, but मुझे अभी दो रुपए तीन रुपए जैसा यहाँ पे इंटरेस्ट मिला है और यहाँ पे ट्वेल्व परसेंट पर एनम मिला है। मैं आपको बताया थर्टीन परसेंट, अभी थर्टीन परसेंट कैसे मिलता है। अब नीचे आप देखिए यहाँ पे प्लस लिखा गया है। अब प्लस में देखिएगा मैं यहाँ पे हजार रुपए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है, बट जैसे मैंने यस्टरडे यानी कल मैंने इन्वेस्टमेंट किया है तो ये दो तीन दिन लगता है रिफ्लेक्ट होने के लिए, तो अभी तक मुझे मिला नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हो one thousand at the rate twelve point nine nine percent, आप यहाँ पे मैंने मार्क कर दूंगा, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे थर्टीन परसेंट तक रिटर्न मिल जाएगा। बट डिफरेंस क्या है कि ये जो दो है ना, दो मोड है, यानी एक फ्लेक्सी है एंड एक प्लस है। अब प्लस में होता क्या है कि आप यहाँ पे अगर पैसा इन्वेस्ट करते हो तो लेट्स से मैं यहाँ पे इन्वेस्ट मोड में क्लिक किया, अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाता है, प्लस एंड फ्लेक्सी। अब प्लस में मैं अगर क्लिक करता हूं तो यहाँ पे और एक ऑप्शन आ जाता है। जैसे यहाँ पे आप अपना पैसा को डालोगे, लेट्स से मैं यहाँ पे वन लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो जैसे यहाँ पे किया तो आपका टोटल बनता है कितना, वन ईयर में थर्टीन थाउजेंड यानी twelve thousand nine hundred ninety rupee दिखा रहा है। बट यहाँ पे क्लच है, क्लच क्या है, यहाँ पे आप देखो लॉकिंग पीरियड है। अब लॉकिंग पीरियड थ्री मंथ हो सकता है, सिक्स मंथ हो सकता है, नाइन मंथ हो सकता है, ट्वेल्व मंथ हो सकता है। तो आप मिनिमम थ्री मंथ भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ऐसा कुछ मैंडेटरी ऑप्शंस नहीं है। तो यहाँ पे ये हुआ कि आप जो भी पैसा इन्वेस्टमेंट करते हो तो आपका पैसा उतना दिनों के लिए लॉक हो जाएगा। पर इसका मतलब क्या है कि आप उससे पहले पैसा विड्रॉ नहीं कर पाओगे? बिल्कुल कर पाओगे। अब विड्रॉ अगर आप यहाँ पे करते हो तो आपको यहाँ पे क्या होगा ऑप्शंस, आप मैं आपको दिखा देता हूं। तो जैसे यहाँ पे आप विड्रॉ करते हो तो आप यहाँ पे देख सकते हो, देखो जैसे मैंने कल यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया, इन्वेस्टमेंट किया था ट्वेंटी सेवन को, तो यहाँ पे on maturity transfer to flexi हो जाएगा। बट यहाँ पे जब विड्रॉ करते हो अगर आप प्लस में इन्वेस्टमेंट करके तो आप एट परसेंट तक रिटर्न कमा पाओगे, यानी ट्वेल्व परसेंट भी मिलेगा नहीं। लेट्स से आपने आज पैसा इन्वेस्टमेंट किया, पंद्रह दिन के बाद आपको कुछ जरूरत हुआ तो आप पैसा विड्रॉ कर सकते हो, बट आपको एट परसेंट तक जितना होगा आपका इनकम उतना ही आपको मिलेगा। और ये अच्छा चीज ये है कि डेली आपका जो भी अर्निंग है, लेट्स से मैंने यहाँ पे इन्वेस्ट किया था हजार रुपए, तो ये जो यहाँ पे मैंने फ्लेक्सी में इन्वेस्टमेंट किया था हर रोज थर्टी थ्री पैसा पर डे लिख रहा है, तो ये पैसा आपके वॉलेट में डेली ऐड हो जाएगा। और आप चाहो तो इसे विड्रॉ भी डेली कर सकते हो, आपका बैंक अकाउंट में डायरेक्टली क्रेडिट हो जाएगा। तो जैसे मैंने आपको कहा था फ्लेक्सी में अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे ट्वेल्व परसेंट तक मिलेगा, अगर आप प्लस में इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको थर्टीन परसेंट तक रिटर्न मिल सकता है। तो चलिए देखते हैं कि विड्रॉ कैसे करते हैं। अब विड्रॉ में आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे लेट से मैं विड्रॉ में क्लिक किया, विड्रॉ क्यों नहीं क्लिक होता या हो गया। आप देखिए यहाँ पे मैं फुल में अगर क्लिक करता हूँ तो मेरा जितना इन्वेस्टमेंट अमाउंट प्लस जितना इंटरेस्ट आज तक कमाया है टोटल 1297 पैसा यहाँ पे दिखा रहा है। अगर मैं यहाँ पे नहीं, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे सिंपली जितना मेरा इंटरेस्ट कमाया है उतना मिल जाना चाहिए, तो 2.97 रुपये मैं यहाँ लगा देता हूँ, तो ये भी आप इन्वेस्टमेंट कर विड्रॉ कर सकते हो। देखिए यहाँ पे लिखा है अवेलेबल बैलेंस, यहाँ पे मैं अगर चलिए कुछ और मैं लेना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे सिंपली 500 भी लिख सकता हूँ। तो आप जितना चाहो आप विड्रॉ कर सकते हो जो आपका टोटल कॉर्पस है। तो चलिए ये आपको समझ में आ गया कि कैसे यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं एंड कैसे यहाँ से विड्रॉ करते हैं एंड कौन सा कौन सा मोड है, तो डिटेल्स में आपको दिखाया, तो आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स ये तो हो गया हम कैसे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं mobikwik में। अब चलिए इस कंपनी के बारे में थोड़ा सा समझते हैं कि एग्जैक्टली इसका रिकॉर्ड क्या है, कौन से चीज के ऊपर ये डीलिंग करता है। तो आप मेरे स्क्रीन पे भी देख सकते हो, मैं यहाँ पे mobikwik साइट को ओपन किया है। आप यहाँ पे बहुत सारी यूटिलिटीज है, सब कुछ आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो इन लोगों का जो सिस्टम है, तो earn daily interest up to 12%। जैसे मैंने आपको कहा अगर आप प्लस में इन्वेस्टमेंट करते हो तो 13% मिल जाएगा। नो लॉकिंग पीरियड फ्लेक्सी के लिए होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो उन लोगों का ट्रैकिंग रिकॉर्ड जो है 100%, यानी 1.1% भी डिफॉल्ट रेट नहीं है। यानी आज तक जितना लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है, आप मेरे स्क्रीन देख सकते हो 1 लाख के ऊपर लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है। हजार सेवेंटी फोर यानी 1074 करोड़ जैसा इन्वेस्टमेंट अमाउंट इन्वेस्टेड हो चुका है। तो यहाँ पे ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। अब यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे सुपर सेफ लिखा है, तो भाई ये सेफ तो है ही, मैं तो ये कह रहा हूँ, बट जैसे मैंने आपको रिस्क समझाया कि ये जो लेंडिंग बोरो देता है यानी लेंड देता है लोगों को, तो हो सकता है उनके डिफॉल्ट हो जाने से आपको पैसा वो नहीं मिलेगा या फिर मिलने में लेट हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए what is Mobikwik extra. तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली लिखा गया है MobiKwik has launched this platform investment product in partnership with Transgrid Technology Private Limited, one of the largest and oldest P2P licence NBFC in India. So friends ये एनबीएफसी है, तो एनबीएफसी क्या होता है, एक रेगुलेटेड बॉडी होता है, बैंकिंग सेक्टर होता है जो आरबीआई रेगुलेट करता है, बट यहाँ पे कुछ गारंटी नहीं होता है। जैसे मान लीजिए आपने स्टेट बैंक में पैसा डिपॉजिट किया है, अगर स्टेट बैंक कल सुबह डूब जाता है तो आपको उनके जो इंश्योरेंस है उसके थ्रू आपको मैक्सिमम 5 लाख तक आपका कवर हो जाता है। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो what is peer to peer lending platform. यहाँ पे लिखा गया है with technology invention and smart algorithm P2P lending companies are able to give small ticket loan for shorter tenure with higher credit worthiness borrowers. यानी ये ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे 15 लाख 20 लाख रुपए यहाँ पे आप लोन ले सकते हो। ये छोटे-छोटे जो बिजनेस होते हैं, जैसे छोटे-छोटे दुकान होते हैं, रिटेल शॉप्स होते हैं, ये सब लोग यहाँ से पैसा विड्रॉ करते हैं। या फिर आपको कुछ इमरजेंसी में 20-25 हजार रुपए चाहिए तो यहाँ पे आप इंस्टेंटली विदाउट एनी <laughs> पेपर वर्क आपको ये लोन मिल सकता है। यानी आप पे यहाँ पे ये हो सकता है आपको 15 16 परसेंट ट्वेंटी परसेंट तक आपको इंटरेस्ट चार्ज किया जाए, अदरवाइज वो भी आपको कैसे पेमेंट दे सकते हैं। तो ये सब चीज यहाँ पे लिखा गया है। तो मैं नहीं कह रहा हूँ कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे सारे पैसा इन्वेस्टमेंट कर दो। जैसे मैंने यहाँ पे हजार दो हजार रुपये इन्वेस्ट किया, तो आप यहाँ पे दस हजार बीस हजार रुपये भी इन्वेस्टमेंट करते हो। लेट्स से आपके पास सैलरी आया और आप चाहते हो कि अभी पंद्रह दिन मुझे पैसे की जरूरत नहीं है, तो आप वो पचास साठ हजार जो भी आपका अमाउंट सोचते हो कि आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर पाओगे, इन्वेस्ट कर लोगे। तो यहाँ से आपको इंस्टेंटली कुछ अच्छे से रिटर्न आपको डेली मिल जाएगा। तो ये एक अच्छा passive income हो सकता है और आपको डायरेक्टली बैंक अकाउंट में ही क्रेडिट होता है, तो आपको इसमें चिंता करने का जरूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में ये सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने दे दिया है, इसके थ्रू डायरेक्टली आप mobikwik डाउनलोड कर सकते हो एंड आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, ये था complete details MobiKwik and P to P lending के बारे में। तो कैसे ये काम करता है, आप यहाँ पे कैसे पैसा इन्वेस्ट कर सकते हो, ये डिटेल्स मैंने अपना मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्ड ओपन करके भी आपको दिखाया। आई होप आपको वीडियो से कंप्लीट चीज समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो please subscribe my channel and ये वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा ताकि ये बाकी लोगों के पास भी पहुंचे और उनको भी कुछ मदद हो जाए। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.